महें सिंग धोनी का नाम दुनिया के महान क्रिकेटरों में गिना जाता है और आज ये एक कामयाब खिलाडी हैं लेकिन क्रिकेटर बनने की राह धोनी के लिए इतनी आसान नहीं थी और एक साधारण इंसान से महान क्रिकेटर बनने के लिए अपने जीवन में काफी संगर्ज करना पड़ा महेंद सिंग धोनी ने क्रिकेट खेलने की शुरुवात अपने स्कूल के दिनों से ही कर दी थी लेकिन इंडियन टीम का हिस्सा बनने के लिए उनको कई साल लग गए लेकिन जैसे ही महेंद सिंग धोनी को देश की ओर से खेलने का मौका मिला तो इन्होंने इस मौके को बखुवी उपयोग किया और धीरे धीरे अपने आपको क्रिकेट की दुनिया में इस्थापित कर दिया दोस्तों आज हम आपको महन सिंग धोनी से जुड़ी कुछ खास वातें बताने वाले हैं सन 1981 में भारत के जारखंड राज में जनमे धोनी ने इसी राज से एवी जवाहर विद्या मंदिर स्कूल से अपनी सुरुवाती सुक्षा हासिल की थी अपनी बारवी गक्षा की पढ़ाई करने के बाद उन्होंने सेट जेवियर कॉलेज में दाखिला लिया था लेकिन क्रिकेट के लिए धोनी को अपनी पढ़ाई के साथ समझोगता करना पड़ा और उन्हेंने अपने पढ़ाई को बीच में ही छोड़ दी थी मैं सिंग धोनी का पिता पान सिंग में कॉन कमपनी में कारे किया करते थे और उनकी माता का नाम देव की है इनके परिवार का नाता उत्राखंड से है लेकिन इनके पिता अपने कारे के चलते जारखंड आकर रहने लग गए थे जिसके बाद ये इसी राज के निवासी हो गए धोनी के परिवार में इनके मां और पीतक के अलावा इनकी बहन भाई, पत्नी और एक बेटी भी है इनकी बड़ी बहन एक अध्यापिका है और बड़े भाई राजनेता है धोनी की jindगी में प्रिंका जहनाम की एक लड़की हुआ करती थी जो धोनी की गल्फेंट थी लेकिन 2002 में प्रिंका की मृत्य हो गई थी जिसके कारण धोनी की ये लब स्टोरी अधूरी रह गई थी धोनी की जिन्दगी के इस हिस्से के बारे में लोगों को उनके जीवन पर बनी फिल्म के जरिये पता चला धोनी ने 4 जुलाई 2010 को साक्षी से विवाह किया यह एक लब मैरीज थी कहा जाता है कि यह दोनों एक ही स्कूल में पढ़ा करते थी लेकिन जब साक्षी छोटी थी तभी इनके पिता देहरादून शिफ्ट हुए थे लेकिन साल 2007 में इन दोनों की मुलाकाद हुई परसल टीम इंडिया कुलकाता के जिस होटल में रूकी थी उसी होटल में साक्षी बता और एक इंटेन कारे किया करते थी और इसी दोरान ये दोनों काफी समय के बाद एक दूसरे से मिले थे इस मुलाकाद के बाद दोनों एक दूसरे को लंबे समय तक मिला करते थे और लगबग तीन साल बाद दोनोंने शादी कर ली थी इन दोनों की एक बेटी भी हैं और उसका नाम इन्होंने जीवा रखा है बात करते हैं महन सिंग धोनी के क्रिकेट से जुड़ी कुछ करियर की इन्हे साल 1999 में पहली बार रडजी ट्रॉफी खेलने का मौका मिला था और यह पहला रडजी ट्रॉफी बिहार राजी की तरफ से असम क्रिकेट टीम के विरुद्ध खेला गया था इस मैच की दूसरी पारी में धोनी ने नावाद 68 रन बनाये थे जबकि इस ट्रॉफी के इस सत्र में इन्होंने कुल 5 मैचों में 288 रन बनाये थे धोनी के बहतरी इन परदर्सन के बावजूद भी इनका चैन इस्ट जॉन सेलेक्टर दोरा नहीं किया गया था जिसके कार धोनी ने खेल से दूरी बना ले और साल 2001 में कुलकाता राज्य में रेलवे विभाग में बतौर टिकेट कलेक्टर के रूप में कारे करना शुरू कर दिया लेकिन धोनी का मन इस नौकरी में नहीं लगा और इन्होंने तीन साल के अंदर ही इस नौकरी को छोड़ दिया और फिर अपने क्रिकेट करिया पर ध्यान देना शुरू कर दिया साल 2001 में धोनी का चैन दिलीब ट्रॉफी के लिए हो गया धोनी ने साल 2034 के देवधर ट्रॉफी के टूनामेंट में भी इस्सा लिया था और धोनी पूरवी जोन टीम का हिस्सा थे देवधर ट्रॉफी का ये सीजन इनकी टीम दौरा जीता गया था और धोनी ने इस सीजन में कुल चार मैच खेले थे जिन में उन्होंने 244 रन बनाये थे दोनी को भारती टीम की ओर से पहला अंतर रास्टी वंडे मैच खेलने का मौका सन 2004 में मिला था और इन्होंने अपना पहला ओडियाई मैच बांगलादीश के विरुद्ध खेला था अपने पहले अंतर रास्टी मैच में वे कुछ खास नहीं कर सके और सून पर लोड़ गये हलाकि धोनी के खराब प्रदर्शन के बावजूद भी इनका चैन पाकिस्तान के साथ खेले जाने वाले अगले ओडियाई मैच में कर लिया गया था पाकिस्तान के साथ खेले गए मैच में धोनी ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया था इस मैच में उन्होंने कुल 148 रन अपने नाम किये थे जिसके साथ ही ये पहले ऐसे भारती विकेट कीपर बल्ले बाज भी बन गये थे जिन्होंने इतने रन बनाये थे धोनी को भारती क्रिकेट टीम की ओर से फर्स्ट टेस्ट मैच खेलने का अफसर साल 2005 में मिला था और इन्होंने अपना प्रथा मैच स्रिलंका के विरुद्ध खेला था इस मैच की पहली इनिंग में धोनी ने कुल 30 रन अपने नाम किये थे मगर 12 के चलते ये मैच बीच में ही बंद करना पड़ा था ये कप्तान बनने से पहले भारती टीम के जिम्मेदारी राहुल द्रविड के पास थी और जब राहुल द्रविड ने अपने इस पत को छोड़ दिया था तो उनके जगह भारत का अगला कप्तान धोनी को चुना गया कहा जाता है कि धोनी को भारत के कपतान बनने के बाद सितंबर 2007 में दक्षण अफ्रीका में आयो जित हुए ICC विश्व कप T20 में इन्हों ने भारती टीम को लीड किया था और इस टूनामेंट को जीत लिया था विश्व T20 कप जीतने के बाद धोनी को वन डे मैच और टेस्ट मैच की भी कपतानी सौप दी गई धोनी की कपतानी के तहत ही भारत साल 2009 में ICC टेस्ट रैंकिंग में प्रथम इस्थान हासिल कर पाया था और धोनी ने कपतान रहते हुए कई सारे रिकॉर्ड भी अपने नाम किये थे धोनी ने दो विश्व कप में भारत का नित्यत किया और अपनी कपतानी के तहत भारत साल 2011 में विश्व कप जीता था जबकि साल 2015 के हुए विश्व कप में भारत को सेमी फाइनल तक पहुँचाने में कामियाबी हुई थी IPL के पहले सीजन में धोनी को चन्याई सुपर किंग्स ने 5 मिलियन अमीर की डॉलर याने 10 करोड में खरीदा था और यह कीमत सबसे अधिक थी धोनी पहले ऐसे विकेट कीपर हैं जिन्होंने टेस्ट मैचों में खुल 4000 रन बनाये हैं इससे पहले किसी भारती विकेट कीपर ने इतने रन नहीं बनाये थे महन सिंग धोनी को साल 2007 में इंडिया गौर्नमेंट ने रजीव गान्धी खेल रतन अवार्ड दिया था जो खेल की दुनिया में दिया जाने वाला शीष अवार्ड है धोनी को साल 2009 में पदमिस्री और साल 2018 में पद भूशट से इंडिया की गवर्नमेंट द्वारा नवाजा गया था महन सिंग धोनी के जीवन पर हाल ही में एक फिल्म भी बनाई गई है जिसका नाम MS धोनी The Untold Story था ये फिल्म साल 2016 में रिलिज हुई थी इस फिल्म में धोनी की जिन्दगी को दर्साया गया था और उनकी भूमिका को एक्टर सिशान सिंग राजपूत द्वारा निभाया गया था साल 2013 में हुए IPL मैच में हुई फिक्सिंग को लेकर एक बार धोनी फिर भी बाद में घिर गए थे और इन पर मैच फिक्सिंग का अरोप लगा था लेकिन इन पर लगी ये अरोप थाबित नहीं हो पाया वर्ष 2020 पंदरा अगस्त के दिन इस महान खिलाडी और सर्वस्रेश्ट कप्ता ने अंतरास्टी क्रिकेट से शन्यास की घोश्डा कर देए चायने वालों के लिए यह एक बहुत गमगीन पल था यह एक ऐसे खिलाडी थे जिसे देखने के लिए दुनिया भर के लोग क्रिक करके कमाए हैं धोनी की वार्षिक आयल लगभग 150 करोड से भी अधिक है धोनी का जीवन हमारे देश के युवाओं के लिए काफी प्रेड़ना जनक है और आज भी इनके फैंस की संख्या में कोई भी कमी नहीं आई है आज भी जब भी धोनी मैदान में खेलने के लिए उतर रहता है चाहे आई पिल के मैच हो या फिर अंतरास्ट्री मैच अब बात करते हैं महन सिंग धोनी की बाइक्स और कार कलेक्शन की महन सिंग धोनी ने अंतरास्ट्री क्रिकेट में इंट्री लेने से पहले अपनी यमहा आर एक्स 135 खरी दिती आज धोनी के पास हरली दोस्तों हम आपको महन सिंग धोनी से जुड़े और भी जानकारिया दूसरे वीडियो में देते रहेंगे आपको ये वीडियो कैसा लगा महन सिंग धोनी के बारे में जानकर हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा और यदि हमारी मेहनत आपको अच्छा लगा हो धोनी से जुड़ी ये फैक्ट आपको अच्छे लगे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा क्या कोई हम आपको क्रिकेट से जुड़ी और क्रिकेटरों से जुड़ी हार खबर बायोग्राफी उनके पर्सनल लाइफ सभी के बारे में आपको बताते रहेंगे आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिन जै भारत करेंगे उनके लिए झाली जैफ से बला आपको लिए अज Stream